दुलन महदी YouTube चनल में आप सभी का स्वागत है Friends आज हम इस ओधियो में बात करें के class day 2 के Big class day 2 में हम लोग से सिंगल गोले से हम लोग चोटे सरकल से start करेंगे यह देखिए यह हो गया दोस्तों चोटा सरक्ट अब हम लोग डबल लेयर वाला सरक्ट गुनाएंगे आपको प्रेक्टिस करते टाइम बहुत ही आइस्ता आइस्ता प्रेक्टिस करनी है आप चाहो तो तील लेयर का भी सरक्ल बना सकते हैं पहला गोला छोटा बनाईए दूसरा गोला थोड़ा सा बड़ा बनाईए तीसरा इससे बड़ा बनाईए यह दिखी दो तो पहले तो हम लोगी साइट से बनाएंगे इसको यह देखिए पहले हम लोगी साइट से बनाएं अब हम लोगी साइट से बनाएंगे झाएंगे दो आएंगे दोका आप उल्टे सीधे चाहजी इस तरह से सर्कल बना सकते हैं तब सबके प्रेक्टिस करने का तरीका थोड़ा साथ सही होना चाहिए फ्रेट्स अब हम लोग लेर वाला सर्कल बनाएंगे लेर वाले सर्कल भी देखें आप हम लोग अंदर से बाहर की तरफ बनाएंगे कि अंदर से श्टार्ट किया आप इसको बाहर की तरफ बनाएंगी कि इस इतना इसमोज कौन चल रहा है आप भी अच्छे सेप्रेट किस करेंगे तो बहुत ही अच्छा आप शर्कल बना पाएंगे आप चाहे जितना चाहे जितना चोटा सरकल बना सकते हैं आप अब तो हमने सीका अंदर से बाहर दाएंश माइश की तरफ अब नुपाइंश की दायं इस तरफ चाहिए में यह इस तरब था दोस्तों अब यह दूसरी साइट सरोओगां यह देखें इसी को आप रीवर्स घुमा के बना सकते हैं मैं आप लोग को रीवर्स बनाने के लिए क्यों कह रहा हूं उल्टा बनाने के लिए क्यों कह रहा हूं तापकि आपकी प्रेक्टिस हर एक तरीके से हो जाए और आप डिजाइन्स किसी भी तरीके से बना सकते हैं ये इस तरह से अंदर से हो गया ये उसके वीपरित हो गया आप दोस्तों लोग बाहर से अंदर की दर्सा हमें तरफ बनाएंगी आप ध्यान से देखिएगा आपको जीतने बड़े गोले के आप सथता होगी उतने बड़े को आप बनायें जे लेखेंALK यह हो गया इस साइड से आप हम लोग इस साइड से बनायेंगे उसके बी परी को द्धान से देखिएगा दोस्तों कि अदुन स्टार्टिंग में आप लोग ठोड़ा बड़ा ही परेक्टिस किजिएगा और उसके बाद आप थोड़ी छोटी छोटी प्रेक्टिस कर सकते हैं इसके बाद दोस्त हम लोग सीखेंगे circle की setting I mean गोले पर setting कैसे मारे जाती है single गोले पर layer वाले गोले पर मैं आपको बता रहा हूँ देरी देरी करके यह देखिए पहले हम लोग single गोले पर सीखेंगे आप यहाँ पर कोई भी setting मार सकते हैं पहली वाली दूसरी वाली या तीसरी वाली अब हम लोग double layer के मारेंगे पड़ी सी पड़ी वाली setting मारेंगे यह हो गया देखिए सेकेंड लेयर के अब हम लोग layer वाली setting layer वाली गोले पर setting कैसे मारेंगे यह हो गया हमारा layer देखिए अब इसपी हम लोग setting मारेंगे अब हम लोग इन तीनों का यूज देखेंगे दूसरी वाली यह हम लोग इन तीनों का यूज देखंगे देखिए दोस्त इन तीनों का यूज करके हम लोग एक खुबसूरत सा गोला बनाएंगे आप लोग थोड़ा सा ध्यान देखिएगा और आप इसको हाथ पर भी practice कीगे तो इस्टार्ट करते हम लोग layer वाले circle पर हम लोग भी start करते हैं यह देखिए दोस्त यह हमारा layer हो गया अब इस पर हम लोग बारीक सेडिंग मारेंगे यह होगी हमारी बारीक सेडिंग दोस्तों अब यहां पर हम लोग आपको बताया थे किसी या सरकल या आधा गोला वो चीज़ बनाएंगे तो आपको खुला सा ध्यान से देखिएगा बहुत यह हिस्ता हिस्ता आपको ठीचना है बनाना है अब दोनों तरफ से भी अगर आपके हाथ अच्छे से चल लें लगे हैं कोशिस करिए कि दोनों तरफ से दिजान इसको पूरा बनाएं यह देखिए दोस्तो हम लोग आसानी से इस सरकल को बना रही है अब हम लोग बात करेंगे दोस्त इस पे थोड़ी सी बर्डरेंग देंगे हम लोग बड़ा वाला सरकल जिसको बोलते हैं हम लोग बॉर्डरिंग देने से दोस्ता और भी खूप शुरूत होती है यह थोड़ी थोड़ी खाली खाली गयर दिजाइन देखती है इसको आप फील्ड कर देंगे तो डिजाइन नहीं देखेंगी खाली जगह नहीं देखेंगी और आप असाने से प्रेक्टस यह दिखें तो चलिए इसके एक और लेहर मारते हैं हम लोग बड़ी वाली सेडिन यह देखी लेख तो मैंने आपको बताया था किस तरह बड़ी वाली सेडिंग मारी जाती है अगर नहीं आपको पता है तो वो हमारे वीडियो में जाके देख सकते हैं यूटीब चैनल पर किस सेडिंग कितने तरिकों से मारी जाती है यह हो गया दोस्त लेयर वाला अब इसके उपर दोस्त हम लोग या तो सिंगल लेयर वाला सरकल मारेंगे या फिर मिक्स लेयर वाला सरकल मारें के हम लोग डिजाइन बनाएंगे जैसे आप लोग देखिए मिक्स लेयर वाले में हम लोग मारते हैं यह देखिए बहुत ही साउधानी से आपको प्रेटिस करनी है यहां पर छोटी-छोटी पॉइंट्स दे सकते हैं दो पॉइंट को कैसे देना है यह हमें अगले बीजी में बताऊंगा यह दोस्तों आपका सरकल बनके तयार हो गया अब आप चाहें तो इससे और भी बड़ा बना सकते हैं लेयर देखे बॉर्डरिंग देखे बट मैं चाहूंगा कि आज की वीडियो में आप इतना है अगर यह वीडियो पसंद आया मुझे कमेंट और लाइक और फिर जरूर कर दिजिएगा मिलते हैं अगरे वीडियो में दोस्त एक नए टॉपिक के साथ में तब तक के लिए नमस्कार दोस्ते हैं